Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं अपनी बालकनी को क्लीन करूँगी। उससे पहले देखिए पानी देना है। क्लीन करते करने से पहले हमें पौधों में पानी देना है, पौधों को स्प्रे करना है और पौधों में जो भी पीले पत्ते हैं या सूखे हुए ब्रांचेस हैं उन सबको हमें क्लीन करना है। तो अभी मैं पानी दे रही हूँ तो मेरे पास कुछ छाछ था, छाछ बटर मिल्क था, तो मैं उसके अपने पौधों में डालने के लिए मैंने इसमें इस्तेमाल किया है। हाँ तो इस तरह से घर में ही कुछ फर्टिलाइज़र्स वगैरह है छोटे छोटे, तो आप सब इस तरह के यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पूरा ड्राई हुआ है, पानी नहीं मिला था इनको कुछ दिन से, तो मैं सभी में थोड़ी थोड़ी अभी पानी दे रही हूँ, एक एक कर कर जितने भी पौधे हैं उन सब में पानी देना। उससे पहले मैंने जितने भी पॉट्स वगैरह था उन सबको थोड़ा अरेंज किया है। नीचे जितने भी थे उन सबको ऊपर हैंग करना, जो गिरे हुए थे पौधे टूटे हुए थे उन सबको मैंने क्लीन कर दिया है, क्योंकि हमें नीचे से भी क्लीन करना है तो ऊपर भी जितने भी पॉट्स का शेप वगैरह था वो भी हमें अच्छी रखनी है। तो एक साथ करेंगे तो बहुत ही अच्छा दिखता है और बहुत ही अच्छा क्लीन भी होता है। तो ये सब देखिए यहाँ ऊपर भी ये वुडन का है, यहाँ पर भी मुझे क्लीन करना है। तो इसके ऊपर भी मैं थोड़ी थोड़ी पानी डाल दूँगी पत्तियों के ऊपर वगैरह सब। ऊपर कुछ हैंग नहीं है यहाँ पर, जितने भी है ये ये जो स्टील का जो रॉड है वही उसी पर कुछ है, उसके ऊपर कुछ भी नहीं है। तो देखिए इतने पौधे हैं यहाँ पर फ़िलहाल। तो इन सबको मैंने थोड़ी हाइट वगैरह दी है, बहुत अंदर तक इन नज़र आ रहे थे, तो उसके लिए मैंने जो है इनको हाइट किया है इन सबको। तो अब निकालूँगी धोते टाइम तब भी। तो फ़िलहाल मेरा पानी डालना अभी ख़त्म हुआ है, मैं कुछ दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी। हाँ, उसके बाद जो है वो मैं क्लीनिंग करूँगी, क्योंकि जितने भी पानी वगैरह ड्रेन हो जाएंगे तो उनमें से भी मिट्टी निकलता है। उसके बाद थोड़ी थोड़ी पानी मैं ऊपर भी दे रही थी। वाटर कैबेज में पानी कम है। तो देखिए इस तरह से मैंने पॉट वगैरह को जितना धोना था वो सब मैंने किया है। जो वॉल वगैरह था वहाँ पर भी मैं पानी से नीचे मिट्टी आ जाए इस तरह से मैंने पानी सब में डाला है। तो उसके बाद देखिए एक वाइपर लिया है मैंने, वाइपर से इस तरह से एक एक पॉट निकाल कर हमें।
इस तरह से पानी को वाइप करना है। अगर आप इससे कंफर्टेबल नहीं है तो आप एक स्पंज लीजिए बड़ा वाला तो उससे आप साफ़ कर सकते हैं। उसमें पानी भी वो ऑब्ज़र्व कर लेगा और पोछा भी हो, जैसा हो जाएगा और पानी भी आपका निकल जाएगा वहाँ से। तो इस तरह से देखिए एक एक पॉट हमें यहाँ का निकालना है। तो देखिए इस तरह से ये वाइपर जो है बहुत ही अच्छा रहता है इसे करने से, हाथों में कुछ चुभता भी नहीं है और जितने भी मिट्टी पानी वगैरह है जैसे कि पोछा जैसा ही हो जाएगा ये देखिए। अभी उसके बाद मैं यहाँ पे या एक्चुअली ये जो बिछाया हुआ है यहाँ पर बैठने के लिए था तो ये सब बैठने के लिए भी मैं अरेंज कर लूँगी बाद में। फ़िलहाल हमें कुछ रखा है यहाँ पे। अगर बैठते समय ये सब हमें नीचे रख देते हैं या साइड पर कर देते हैं तो इस तरह से हम कभी-कभी चेंज करते रहते हैं। तो उसके बाद देखिए कितने भी मिट्टी वगैरह था वो सब मैंने पॉट हटा हटा के क्लीन कर रही हूँ। देखिए इसी तरह वाइपर से करेंगे तो बहुत ही आसान है। तो यही सब गार्डन या बालकनीज जो है हमें मेंटेन करना है। तो देखिए एक पौधे निकाल कर फिर मैंने रखा है। तो फटाफट से आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, इतने भी मिट्टी वगैरह वॉल वगैरह में थे वो सब मैंने यहाँ पर हटाकर क्लीन कर रही हूँ। तो इसी तरह हमें हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार ज़रूर करनी है। इसी तरह से हमारी balcony या गार्डन है जो घर के सामने एंट्रेंस होता है, ये सब क्लीन और मेंटेन रहता है, फ्रेश फील होता है। तो देखिए फ्रेश फील होता है ये सब करने से। और वापस से जैसे हमें अरेंज है वैसे ही हमें कर सकते हैं। कुछ प्लांट्स का जगह भी हम चेंज कर सकते हैं। तो इस इसको मैंने इस पर यहाँ पर हैंग किया है। देखिए जो इस वॉल को था इसको यहाँ पर हमने शिफ्ट कर दिया। तो इसी तरह से कभी-कभी हमें चेंज भी करना करना होता हो जाता है और cleaning भी हो जाता है और पौधों की देखभाल भी हो जाता है। तो देखिए इतनी सारी मिट्टी वगैरह जमा रहता है तो वो सब हो हो जाता है। डेली तो हमें ये नहीं करना रहता है, होता भी नहीं है। तो देखिए इस तरह से आज यही सब हमने काम किया है अपनी balcony का। गार्डनिंग करते करते सभी सीख जाएंगे। ये देखिए जो मैंने नए पौधे लाए हैं फ्रेंड्स, उसका भी वीडियो बनाऊंगी मैं।
तो देखिए इस तरह से पप्स भी निकल कर आए हैं अलग अलग उसको भी मैंने यहाँ पर ग्रो कर दिया। अब ये सब देखिए कितना फ्रेश फील हो रहा है। तो इतना सब मेरा निकल कर आए तो मैंने फेंकूँगी नहीं। यह सब मैंने एक बड़ा सा डब्बा रखा है, उसी में गार्डन वेस्ट, किचन वेस्ट वगैरह जो है वो जमा कर लूँगी, जो कंपोस्ट भी बन जाएगा। यहीं पर एक ड्रेनेज होल है, अंदर पानी सब निकल जाता है। तो वहीं पर मैंने अपनी खाद का डब्बा रखा है। इससे क्या होता है, जो उससे पानी निकलता है तो वो भी उसी में चला जाता है, या तो हम पकड़ कर पौधों में भी डाल सकते हैं। देखिए यहाँ कॉर्नर पर भी एक स्टैंड है हाइट से, तो उसके नीचे भी बहुत ऐसे मिट्टी वगैरह जमा रहती है हमेशा, तो उसको अंदर भी मैंने क्लीन कर लिया है। तो सब कुछ मेरा हो चुका है। मैं आपको किचन वेस्ट डब्बा भी दिखाती हूँ। देखिए इसी में रोज़ किचन वेस्ट, सब्ज़ी, फल जो भी रहता है वो सब इसी में आता है, तो यहीं पर हम रख देते हैं। तो देखिए यहीं पर एक ड्रेनेज होल है, तो उसी में से पानी निकल रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें छोटी गार्डन हो या बड़ी गार्डन हो, देखभाल तो करनी रहती है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे क्लीन करते हैं, कैसे डिपेंड करते हैं, तो इस तरह से वो हो जाता है। तो आफ्टर cleaning देखिए फ्रेंड्स मेरा गार्डन, अब ये पानी वगैरह सूख जाएँगे तो फ्रेश हवा आ जाएगा। तो यहीं पर हम कुछ देर तक बैठ जाएँगे। अभी चार बजे का टाइम है, तो शाम कर अच्छी है टाइम हम स्पेंड कर सकते हैं। तो यही था फ्रेंड्स मेरा आज का वीडियो। होप करती हूँ आपको अच्छा लग रहा होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।